हेलो दोस्तों, good morning to all of you. दोस्तों the Civil Time के प्लेटफॉर्म पे एक बार पुनः आपको स्वागत है। दोस्तों आज आज की क्लास जो हमारी बायो की क्लास चल रही थी उसी का एक अगली सीरीज है। तो दोस्तों थोड़ा ध्यान से देखिएगा और जो भी बातें बताया जाए, देखिए एक्चुअली बीपीएससी होने वाली है 69, फिर आपका बिहार एसआई का एग्जाम होने वाला है, बिहार टीचर का एग्जाम होने वाला है और बिहार पुलिस का एग्जाम होने वाला है। तो इन सभी एग्जामिनेशन के लिए ये मोस्ट वैल्यूएबल सीरीज है। इनमें से ऑलमोस्ट आपके सारे क्वेश्चन हो जाएंगे। आपको सिर्फ कोशिश करना है कि ये इनके वीडियो को देख करके इनमें जो भी चीज़ बताया जाए इनका आप नोट्स बना लीजिए और ध्यान से इसका प्रैक्टिस करिए। ठीक है दोस्तों, तो आगे बढ़ते हैं। आज हम पढ़ने वाले थे, जैसे हम पढ़ रहे थे, मैंने शुरू किया था आपको biodiversity, बायो biodiversity का जो हमने five kingdom of classification, five kingdom of classification का हम शुरू किया था आपका जो प्रोटिस्टा, प्रोटिस्टा। इससे पहले हम लोग मोनेरा, मोनेरा कर चुके हैं। मोनेरा में हम लोगों ने बैक्टीरिया के बारे में पढ़ा था, बैक्टीरिया, वायरस एवं माइकोप्लाज्मा, माइकोप्लाज्मा इनके बारे में मैंने पढ़ा था। ये बैक्टीरिया धरती पर आने वाले पहले जीव हैं। Virus connecting link between living and non living. Mycoplasma को बोला जाता है जोकर ऑफ बायोलॉजी। मतलब माइकोप्लाज्मा एक तो सबसे, माइकोप्लाज्मा क्या है? Smallest, smallest organism, organism on the earth. मतलब पृथ्वी का माइकोप्लाज्मा पृथ्वी का सबसे छोटा जीव है और हमेशा अपना शेप बदलते रहता है, इसीलिए माइकोप्लाज्मा को बोलते हैं जोकर, जोकर ऑफ बायोलॉजी। तो ये भी ध्यान रखिएगा, बायोलॉजी का जोकर बोला जाता है। और बहुत बार ये प्रश्न पूछा गया है कि माइकोप्लाज्मा को बायोलॉजी का जोकर बोला गया है, ये हमेशा अपना शेप बदलते रहता है। वायरस को बोला गया है connecting link between, connecting link between living and living and non living. समझ गए? मतलब जीवित एवं अजीवित या निर्जीवित के बीच के कड़ी ये वायरस है। जीवित एवं निर्जीवों के बीच की कड़ी वायरस है। माइकोप्लाज्मा जोकर है। बैक्टीरिया क्या है? ये धरती पे आने वाले पहला जीव है। फर्स्ट होते हैं ना कि first organism, organism of the earth, मतलब पृथ्वी का पहला जीव है बैक्टीरिया, इसीलिए इसे प्रोटिस्ट भी बोलते हैं, सॉरी इसे हम लोग मोनेरा भी बोलते हैं। मोनेरा बोलने का मतलब है सबसे प्रिमिटिव, मोनेरा मतलब सबसे प्रिमिटिव, प्रिमिटिव ऑर्गेनिज्म, तो ध्यान रखिएगा। तो दोस्तों देखिए अब हम इसका जो अगला जो सीरीज है आपका प्रोटिस्टा के बारे में, ये थोड़ा ध्यान लीजिए, ध्यान से देख लीजिए। अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लीजिए, क्योंकि मोस्ट वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन है ये आपके BPSC, Bihar SI, Bihar police, Bihar teacher, इन सब के लिए। इनसे आपके एक एक क्वेश्चन पक्के हैं, तो इसको थोड़ा ध्यान से देख लीजिए। ठीक है दोस्तों, समझ गए। तो दोस्तों आज आगे देखिए आपको प्रोटिस्टा में क्या पढ़ना है। तो देखिए प्रोटिस्टा को हम क्या बोलते हैं। देखिए प्रोटिस्टा के बारे में पहली जानकारी ये है कि ये प्रो-, प्रोटिस्टा ये है यूकैरियोटिक, यूकैरियोटिक, यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म, मतलब ये ट्रू सेल वाले हैं, इसे ट्रू सेलेड, सेलेड ऑर्गेनिज्म भी बोलते हैं। मतलब देखिए ये यूकैरियोटिक मतलब सच्चा कोशिका वाला, समझ गए, ऑर्गेनिज्म है। और ये बोलते हैं कि धरती पे आने वाला पहला एनिमल है, मतलब first, first animal, animal cells of the earth, मतलब पृथ्वी पे आने वाला पहला जीव मोनेरा हो गया, मतलब बैक्टीरिया, मोनेरा का ही एक मोनेरा का स्पेसीज हो गया। देखिए धरती पे आने वाला पहला ग्रुप है मोनेरा और बैक्टीरिया उसका एक स्पेसीज है। वैसे ही प्रोटिस्टा धरती पे आने वाले पहला एनिमल ग्रुप का एक पार्ट है, एनिमल ग्रुप हो गया प्रोटिस्टा। ये ट्रू सेल वाले यूकैरियोटिक है, समझ गए, ध्यान रखिएगा। अब इसके बारे में देखिए ये क्या है कि ये दो तीन प्रकार के होते हैं। देखिए ये क्या है, प्रोटिस्टा तीन टाइप के होते हैं। एक होता है जैसे, जैसे फोटोसिंथेटिक प्रोटिस्टा हो गया। जैसे प्रोटिस्टा कितने टाइप के हैं थोड़ा ध्यान से देखिएगा। प्रोटिस्टा तीन प्रकार के होंगे। एक हो जाएगा आपका फोटोसिंथेटिक, मतलब देखिए जैसे अब इंसान का या मान लीजिए कोई जीव है प्रोटिस्टा, तो देखिए प्रोटिस्टा का भी इवोल्यूशन कहाँ से हुआ है, मोनेरा से हुआ है। देखिए हम बताए थे कि धरती पे आने वाले पहला जीव ये है। अब इन्हीं से ही इवोल्यूशन, इवोल्यूशन का बोलते हैं इवोल्यूशन या उत्परिवर्तन, उत्परिवर्तन, उत्परिवर्तन के द्वारा ये आया प्रोटिस्टा बना। प्रोटिस्टा फिर ये इवोल्यूशन हुआ, होने के बाद फंजाई बना, फंजाई फिर इवोल्यूशन हुआ तो फिर क्या बना, प्लांटी बना। फिर इवोल्यूशन हुआ तो फिर क्या हुआ, एनिमिलिया बना, एनिमिलिया बना। तो देखिए ये एनिमिलिया एनिमल किंगडम की बोल रहे हैं, ये एनिमिलिया नहीं, ये प्रोटिस्टा, ये यूकैरियोटिक सेल वाले हो गए, यूकैरियोटिक सेल वाले हुए। तो थोड़ा ध्यान से देखिएगा, धरती पर आने वाले पहला मोनेरा, मोनेरा, मोनेरा के बाद ये पहला मोनेरा, मोनेरा इवोल्यूशन होके फिर प्रोटिस्टा बने, प्रोटिस्टा के बाद फंजाई आया, फंजाई के बाद प्लांटी आया, प्लांटी के बाद एनिमिलिया आया, मतलब एनिमल किंगडम लास्ट में आया, पहले आया मोनेरा, लास्ट में आया एनिमल किंगडम। बिल्कुल ध्यान रखिएगा, इनमें कोई कंफ्यूजन नहीं। तो देखिए अब इन्हीं में देखिए, अब ये जो प्रोटिस्टा के बारे में हम लोग जो पढ़ रहे थे, यूकैरियोटिक सेल है। अब देखिए इनका और देख लीजिए, ये प्रोटिस्टा तीन टाइप के हैं। देखिए प्रोटिस्टा तीन टाइप के कैसे कैसे हुए, ध्यान रखिएगा। पहला हो गया फोटोसिंथेटिक हो गया, फोटो सिंथे मतलब ये क्या करते थे कि फोटोसिंथेसिस करते थे, मतलब ये, ये भी ये, ये यूनिसेलुलर हैं, यूनिसेलुलर मतलब एक कोशिकीय, एक कोशिकीय जीव है ये, है ना। और ये फोटोसिंथेसिस मतलब सूरज के प्रकाश लेकर के अपना भोजन बनाते थे। इसका एग्जाम्पल हो जाएगा आपका डाइएटम एंड यूग्लीना। इसका एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, ध्यान रखिएगा एग्जाम्पल डाइएटम्स और यूग्लीना। यूग्लीना देखिए यूग्लीना को ध्यान रखिएगा, यूग्लीना जो भी बताए ना, यूग्लीना ये होता है चप्पल टाइप का स्ट्रक्चर होता है, सैंडल टाइप का, समझ गए। और ऐसे होता है, इसमें जानते क्या होता है, इसमें क्लोरोप्लास्ट भी होता है, क्लोरोप्लास्ट। और देखिए यूग्लीना को हम लोग क्या बोलते हैं, यूग्लीना को, यूग्लीना को ध्यान रखिएगा बड़ा महत्वपूर्ण, इसे बोलते हैं connecting link, connecting link between, between animal and plant, animal and plant. मतलब यूग्लीना को बोलते हैं connecting link between animal and plant. तो देखिए जैसे अगर एनिमल किंगडम बना होगा ना, तो यूग्लीना उनके बीच की कड़ी है। और डाइएटम के बारे में बता, देखिए डाइएटम पूरे धरती पे सबसे ज्यादा जो है ऑक्सीजन को प्रोड्यूस करने वाले यही है, क्योंकि समुद्र में पूरा फैले हुए हैं डाइएटम्स, समझ गए, डाइएटम पूरे फैले हुए हैं बहुत सारे एरिया पे, और यही क्या करते हैं कि एटमॉस्फेरिक कार्बन डाइऑक्साइड को सोख करके हमें ऑक्सीजन को रिलीज करते हैं। तो सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन रिलीज होते हैं समुद्र में, या बोल सकते हैं सबसे ज़्यादा कार्बन सिंकिंग होते हैं, कार्बन का शोखन होता है समुद्र में, और यही जो डाइएटम है ना, इनके द्वारा सोखा जाता है, ऑक्सीजन को रिलीज किया जाता है, और इसके बाद अमेजन घाटी आती है। तो ये बात आप ध्यान रखिएगा दोस्तों। तो क्या हो गया आपका, जैसे पहला ग्रुप हो गया आपका फोटोसिंथेटिक प्रोटिस्ट, तो फोटोसिंथेटिक में कौन हो गए आपको, डाइएटम और यूग्लीना। इसके बाद होते हैं जैसे प्रोटोजोन प्रोटिस्ट। तो प्रोटोजोन प्रोटिस्ट देखिए, ये अब मैं मिटा रहा हूँ। तो प्रोटोजोन प्रोटिस्ट को हम लोग बोलते हैं कि जैसे प्रो-, प्रोटोजोन प्रोटिस्ट में पहला हो जाएगा आपका, इसका एनिमल इसमें लिख लीजिए, प्रोटोजोन मीन्स देखिए जैसे प्रोटोजोन, प्रोटोजोन प्रोटिस्ट, मतलब इसके प्रोटोजोन का मतलब ही होता है first animal of earth, first animal of the earth. ध्यान रखिएगा बिल्कुल दोस्तों, protozoan means first animal of the earth, clear है। अब इसी में देखिए इसका जो protozoan means first animal of the earth, बिल्कुल ध्यान रखिएगा, समझ गए। ये जो सभी जगह पाए जाएंगे, जैसे ये सबसे ज़्यादा बोलते, बोलते हैं कि ये, ये जो, ए, सबसे ज़्यादा जैसे मिट्टी में कहीं भी, धरती पे कहीं भी मिट्टी है तो ये आपको प्रोटोजोन मिल जाएगा। सिंपल जैसे आप सुने होंगे जब हम लोग जब लेबोरेटरी में सबसे सिंपल तरीके से बनाया जा सकता है इसे, आटे वाटे को पानी वानी डाल करके करेंगे तो तालाब के थोड़ा दो, दो बूंद पानी डालेंगे तो बन जाएगा ये, समझ गए। इसका लिख लीजिए कि ये लिख लीजिए found in every kind of soil. इसका खूबी क्या है, find in every kind of, every kind of soil, मतलब किसी प्रकार के मिट्टी में आपको मिल जाएगा, ध्यान रखिएगा, किसी भी प्रकार के मिट्टी में ये आपको मिल जाएगा प्रोटोजोन। और इसके बारे में लिख लीजिए कि ये इस, इसका मोड देखिए, ये, ये होता है इसका मोड ऑफ सेप्रोफाइटिक, सेप्रोफाइटिक होगा, मतलब सड़े गले चीजों को खा लेगा ये। होलोजोइक होगा, होलोजोइक मतलब ये निगल जाएगा, निगलने वाला, निगलने वाला और सड़े गले चीजों को खाने वाला, सड़े गले चीजों को खाने वाले, ये इसका गुण होगा। इसका एग्जाम्पल देखिए, प्लाज्मोडियम हो जाएगा, पैरामीशियम हो जाएगा, ट्रेपनोसोमा हो जाएगा। देखिए ये होता है पैरासाइटिक। देखिए ये क्या होता है कि पैरासाइटिक, पैरासाइटिक मतलब होता है ये खतरनाक होते हैं, बहुत सारे बीमारियों का वाहक ये प्रोटोजोन है, समझ गए। बहुत सारे बीमारियों का वाहक ये प्रोटोजोन है। इसका कुछ एग्जाम्पल लिख लीजिए, ट्रैपनोसोमा, इसका एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, ट्रैपनोसोमा एग्जाम्पल, ट्रैप, ट्रेपनोसोमा एग्जाम्पल ट्रैपनोसोमा हो गया आपका। फिर आपका हो जाएगा पैरामीशियम हो जाएगा, पैरामीशियम हो जाएगा, ट्रैपनोसोमा, पैरामीशियम। अगला लिख लीजिए इसका प्लाज्मोडियम हो जाएगा। प्लाज्मोडियम जैसे जो मलेरिया का जो सबसे बड़ा, जो दुनिया में सबसे ज़्यादा सैनिकों का या जीवों को मारने वाला यही है, समझ गए। तो ये आप बिल्कुल ध्यान रखिएगा, ट्रैपनोसोमा, पैरामीशियम और प्लाज्मोडियम, ये इनका दो तीन काइंड है प्रोटोजोन का। तो दोस्तों देखिए, और प्रोटोजोन के बारे में और एक, एक और एक मैंने आपको बताया फोटोसिंथेटिक, दूसरा प्रोटोजोन, प्रोटिस्ट बताया, अगला होता है कंज्यूमर एंड डिकम्पोजर प्रोटिस्ट। तो देखिए कंज्यूमर एंड डिकम्पोजर प्रोटिस्ट ये क्या करते हैं, ये चीज़ों को डेड एंड डिकेइंग करने में, मतलब हमारे धरती को सिंप्लीफायर है ये। अगर ये सब नहीं होते तो धरती आपके लाशों का ढेर बन जाता। तो इसीलिए इनको हम बोल सकते हैं कि ये हमारे इन्वायरमेंट फ्रेंडली है, हमारे पर्यावरण में सिंप्लीफायर है, हमारे पर्यावरण में जो न्यूट्रिएंट्स हैं, जो बहुत सारे केमिकल साइकिल को रेगुलेट करने वाले हैं, तो ये बड़ा महत्वपूर्ण है दोस्तों। तो लिख लीजिए consumer decomposer protist, consumer decomposer, decomposer protist, protist. तो दोस्तों बिल्कुल ध्यान देखिए, बड़ा महत्वपूर्ण है। देखिए मेरी कोशिश है कि आपकी इतने सारे पॉइंट वाइज साइंस के चीज़ों को सिंपल तरीके से समझाएँ कि आपका कोई भी की प्रश्न ना छूटे। तो दोस्तों बिल्कुल ध्यान से देखिएगा, बार बार इसे रिवीजन करिएगा, समझ गए ना। <clears throat> देखिए तो इसके बाद में इसके पास do not have, do not have any chlorophyll septum, कोई है नहीं है। अब कुछ है नहीं तब अब ये क्या हो जाएगा, तब ये क्या करेगा, पैरासाइटिक हो जाएगा। पैरासाइटिक मतलब ये किसी को नुकसान नहीं, अगर कोई जीव मर गया धरती पे, अब उसको मिट्टी में मिलाने का काम यही करेगा, सिंप्लीफायर है, है ना। तो इसे बोल सकते हैं usually dead and decaying matters, usually, usually dead and, dead and decaying, decaying animals, या इसी को हम बोलते हैं सिंप्लीफायर, Simplifier of our environment, हमारे पर्यावरण को शुद्ध करने वाला मित्र है ये, इसे सैल्यूट करिए आप, समझ गए ना। अब देखिए, अब कुछ इनके अपने जो फीचर होते हैं, देखिए देखिए ये जो प्रोटिस्टा मूवमेंट भी करते हैं, इनके फीचर है कि स्यूडोपोडिया बोलते हैं इसे, स्यूडोपोडिया मतलब इसके बाद झूठा पैर होता है, स्यूडो मतलब फॉल्स पोडिया, मतलब ये क्या करते हैं, ये अपने किसी पार्ट में जिससे होता है ना, थोड़ा सा मैं बता देता हूँ इनका मूवमेंट क्या होता है। आप देखिए जल्दी से देखते चले जाइए और इसका अगर कुछ चीज़ें ठीक लगे आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए या वीडियो का रिपीट कर करके देख लीजिए, बड़ा काम का चीज़ है आपके लिए। जैसे देखिए इसका अमीबा का एग्जाम्पल देख लीजिए, बचपन से पढ़े होंगे अमीबा, इस प्रकार का होता है अमीबा। अब इसको मूवमेंट क्या होता है, इस पैर को ऐसे बढ़ा देगा, यहाँ बढ़ गया, बढ़ने के बाद ये इधर अब ऐसे ही मूव करेंगे ये, इसी को हम बोलते हैं स्यूडोपोडिया, स्यूडोपोडिया, समझ गए ना, ये ध्यान रखिएगा। अब इसके, इसका कुछ और, इसका जो आकार होता है 20 से 40 माइक्रोमीटर, 20 टू 40 म्यूएम होता है इसका आकार, मतलब बहुत छोटे प्रकार का होता है। मतलब कभी-कभी से हम कंपाउंड माइक्रो, माइक्रोस्कोप से आप इसे देख भी सकते हैं। अब देखिए, अब इसका मेन जानने वाली चीज़ है आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से कि इनका इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस क्या है, इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस ऑफ प्रोटिस्ट, क्योंकि ये हमारे मतलब इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस हमारे मतलब कैसे हमारे जनजीवन को, कैसे हमारे जो आर्थिक क्रियाविधि को प्रभावित करता है। तो दोस्तों मान लीजिए बीमार हो गए या मलेरिया हो गया तो फिर क्या करिएगा, जाइएगा डॉक्टर साहब ही, डॉक्टर साहब जाएंगे आपको अच्छा खासा बनाएंगे आपको, समझ गए ना। तो ये आपको कभी-कभी कुछ फायदेमंद भी है। तो लिख लीजिए मेनी जो प्रोटिस्ट हैं इनका ये बहुत सारे फूड चेन के पार्ट भी होते हैं ये। जैसे मान लीजिए इनको कुछ और माइक्रो ऑर्गेनिज्म खाएं तो देखिए हमारे जो इकोसिस्टम के फूड चेन में, तो पहला इनका लिख लीजिए फूड चेन, फूड चेन में, फूड चेन में रोल प्ले करते हैं, इनका रोल प्ले करते हैं फूड चेन में, बिल्कुल वैल्यूएबल पॉइंट है, याद रखिए। फूड चेन के बाद इसका ये जो बायोलॉजिकल रिसर्च में यूज किया जाता है, इनका दूसरा क्या हो गया आपका बायोलॉजिकल रिसर्च में, बायोलॉजिकल रिसर्च, रिसर्च में इसके लिख देते हैं यहाँ पे economic, economic importance of, importance of Protista, Protista. ध्यान से देखिएगा दोस्तों, फूड चेन में बायोलॉजिकल रिसर्च में हम, हम लोग इसका यूज करते हैं। फिर इसका देखिए कुछ होते हैं जैसे गुड सोर्स ऑफ प्रोटीन, एक मतलब बहुत अच्छा, जैसे इसमें इस प्रकार का प्रोटीन मिलते हैं, जैसे मान लीजिए जो साइंटिस्ट होते हैं जिनके पास समय कम होता है, या जो एस्ट्रोनॉट होते हैं जो अगर जैसे स्पेस यान पे या सैटेलाइट के थ्रू जाते हैं स्पेस में, तो उनके पास तो भाई आलू प्याज टमाटर तो ले नहीं जाएँगे, मुर्गा मछली भी नहीं ले जाएँगे, दूध भी नहीं ले जाएँगे, तो उनको न्यूट्रिशन कैसे मिलेगा? तो उनको एक हाईली न्यूट्रिशियस सुबस्तान चाहिए जो उनके पूरे ज़रूरत का, जो जो उनके जो शरीर को न्यूट्रिशन की कमी को पूरा कर सके, तो उनके लिए हम लोग इसको ले जाते हैं। तो देखिए वो जो प्रोटिस्ट से ही डेवलप किया जाता है अलगी, है ना, अलगी जैसे, और जैसे एक ऐसी इस प्रकार का अलगी डेवलप करेंगे, है ना, एक बोलते हैं ना कि एक स्पेशल स्पेशल टाइप का जो अलगी डेवलप किया जाता है। देखिए स्पिरुलिना का नाम सुने, स्पिरुलिना का नाम आप सुने होंगे, बहुत सारे जो जो कंपनियाँ हैं पतंजलि और जो बहुत सारे बड़ी बड़ी कंपनियाँ इसके बनाती है। तो ये क्या होता है कि गुड सोर्स ऑफ नाइट्रोजन होता है, सॉरी प्रोटीन का, प्रोटीन का गुड सोर्स होता है। ऐसे भी डेली लाइफ में लोग एनर्जेटिक रहने के लिए स्पिरुलिना का, तो ये मेनली इसी से प्राप्त होता है, प्रोटीन से प्राप्त होता है। उसमें सोडियम अच्छी मात्रा में होता है, सोडियम, पोटेशियम, आयोडीन सारे इसमें भरे होते हैं। अगला हो जाता है इसका जो जैसे कुछ क्या होता है कि मेडिसिनल दवाई बनाने के लिए, जैसे एंटीसेप्टिक बनाने के लिए, जैसे हो गया आपका अल्गिन हो गया, फिर अगर हो गया, अल्गिन, अल्गिन, अगर, देखिए और इनका बहुत सारे वेराइटी है जो एंटीसेप्टिक बनाने में भी, एंटीसेप्टिक बनाने में भी जिस इस मेकिंग में हेल्प किया जाता है। तो दोस्तों देखिए प्रोटिस्टा हमारे लिए कितने वैल्यूएबल हैं। एक तो हमारे हमारे इन्वायरमेंट को सिंप्लीफाई करते हैं, दूसरा क्या करते हैं फूड चेन में रोल प्ले करते हैं, बायोलॉजिकल रिसर्च में काम आते हैं, स्पेशल टाइप ऑफ फूड बनाने में काम आते हैं, समझ गए, और कुछ एंटीसेप्टिक दवाएँ बनाने में काम आते हैं। तो दोस्तों देखिए प्रोटिस्ट आज मैं यही यहीं पे आपका जो चैप्टर ये मैं एंड करूँगा। लेकिन दोस्तों मैं एक आपको सजेशन है कि आप इसको बार बार देखिएगा, आपके लिए बहुत वैल्यूएबल है, बहुत सारे जो आपके क्वेश्चन को सॉल्व करने में हेल्प करेंगे। और अगर इनके बारे में और अगर डिटेल तो आगे के और क्लासेज में होंगे। आज मैं इतने तक बता, आपको यही तक बता रहा हूँ। और दोस्तों आप कोशिश करिएगा कि इसको रिवाइज करिए, अपने दोस्तों में शेयर करिए, ताकि मैं आपके लिए और इस प्रकार का इन्फॉर्मेशन देते रहें। ठीक है दोस्तों, जय हिंद।